सबसे पहले आपका सुब नाम हम जानना चाहेंगे रवी चौधरी जी क्या करते हैं आप इस्टडी करते हैं यहां बोपाल में जी आप जैसा देख सकते हैं यहां पर यह जो रैट सगनल है और यह जो भी यातायात के नियम है यह सरकार क्यों यह नियम को पालन करने के लिए जनता से कहती है आप अपने बचार बताईए हमें इस बार में सरकार मतलब यह ट्राफिक ट्राफिक ना लगए है ना इसलिए नियम लागू किये गए हैं क्या ऐसा नहीं है कि ट्राफिक नियम से चलने से अपनी जान भी बस्ती है हाँ जान बस्ती है बहुत सारे फाइदे बिभी यह इसके अपन को रहत आफिक रूट से चलते हैं तो और अश्गी बेनिफिट यह है कि मतलब कि शीरियल से चलते हैं सभी वाहन है ना पहले यहां के जाएं फिर वहां एस लिए क्या सरकार जो चालान काटती है अपनी गलती पर अपनी गलती पर हाँ वो चालान ट्रेफिक रूल्स के नियम के खिलाफ है या नहीं है आप तो क्या लगता है नहीं है वोल्कुल नहीं है पुचित करती है सरकार जैसा कि हम देख सकते हैं यहां पर आप भी देख रहे हैं कई लोग रेट सेखनल होने के बावजूद भी निकलते जा रहे हैं कई लोग हेलवेट नहीं लगाएं कई लोग तरफलेंग निकल रहे हैं जैसे वो लड़का निकला देखिये उसको तो कहीं न कहीं ट्रैफिक रूल्स अपने लिए हैं या सरकार अपने लिए चला रही है अपने लिए अगल आपनी सुरक्षा के लिए ट्राफिक रूल बनाई हैं ऑर यम्राज का चालान कटने से बचता है, बहुत बहुत धन्यवाद भाई आपका एक बार और अपना नाम बताएं, रभी चौधरी भाई से बात करके हमें बहुत खुशी हुई